चुनाव लोक तंत्र का उत्सो है भारत निर्वाचन आयोग ने देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश समेट पांच राज्यों में विधान सभा चुनाओं की घोशना की है उत्तर प्रदेश पिछले पांच वर्षों के दोरान प्रदानमंतरी मोदी जी के मार्क दरसन में उनके पेना से बदलाओ और बिकास की एक नई राह पर चला है नए भारत के नए उत्तर प्रदेश में लोक तंत्र का ये महापर्वका हम हिर्दे से स्वागत करते हैं 10 मार्च 2022 को जब उत्तरप्रदेश विधान सवाच चुनाओ के पेड़ाम आएंगे तो भारती जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ जनता जनारदन का स्रिवात प्राप्त करने में सफल होगी इसमें कोई संदे नहीं होना चाहिए हाँ करोना महमारी के दोरान सतरकता और सौधानी हम जरूर रखें सतरकता और सौधानी से सरकार ने डवल इंजन की सरकार ने पिसले पांच वर्ष के दोरान प्रदेश की जनता के हिटों के लिए उनके जीवन में प्रिवडतन लाने के لिए गाउं गरीब, किसान, नौजवान, महलाईं और समाज के पदिएक तपके के लिए उत्तरप्रदेस के समग्र विकास के लिए उत्तरप्रदेस की बहितरीन कानुन विवस्ता के लिए जो कुछ भी किया है इन सभी उपलब्धियों के आधार पर जनता जनारदन का असरी बाद एक बार फिर से भारतिय जनता पार्टी को प्राप्त होगा और प्रचंड बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर पुना बनेगी यह मुझे पुरा विश्वास है